Hello everyone, how are you? This is Dr. Chavikar. Welcome to my channel Krishna Institute of Law. आपको पताएं कि LLB 6M में और BALB के 9M में एक आपके syllabus में subject है mood code. ये mood code का जो आपका subject है ये बिलकुल practical paper है. ये पूरे 100 marks का होता है. इसमें आपको एक project report बनानी होती है. और जो university से examiner आते हैं, वो आपका वाइवार लेते हैं. तो अपनी experience के basis पे जो मैंने realize कि examiner कौन-कौन से question जो है जनरली बच्चों से पूस्ते हैं. उन सब question को मैंने जो है prepare करा है, जिने मैंने नाम दिया है more questions for practical. तो आप इस video को बिलकुल ध्यान से सुनिए, क्योंकि जनरली इनी question में से examiner question put up करता है. अगर आप जो मैं question आप से discuss करी हूँ, वो आप अच्छे से समझ जाते हैं और learn कर लेते हैं, तो I do hope you will be able to secure very good marks in your viva or on this practical. और आप examiner को भी बहुत अच्छे से impress कर सकेंगे, कि आपकी knowledge और आपकी understanding of the subject बहुत अच्छी है. तो चलिए start करते हैं हम अपने first question से. देखे, पहला question आपको क्या बताता है, कि mood code की से कहते हैं और इसका object क्या है. यह बहुत important question है और इस subject का elementary question. देखे, जब आप जो है LNB की पढ़ाई करके lawyer बनते हैं, तो उस मत आपको court में जाके अपने case को present करना होता है. अगर आपने पहले से training नहीं लिये कि court में जाके case को कैसे present करना है और उस case को कैसे prepare करना है, तो आप बहुत जादे नर्मस होंगे और आप judge के सामने अपने case को बहुत अच्छे से present नहीं कर पाएगे. इसलिए जब आप college days में होते हैं, तो mood court का जो है, हम जो है organize करते हैं, उसमें क्या होता है, बच्चों को पूरी तरिकी से सिखाया जाता है कि case को कैसे prepare करना है, और court में जाके आपको case कैसे present करना है. तो बच्चों को different problem दे दी जाती है, और बच्चों में से ही एक plaintiff बनता है और एक defendant बनते हैं. अपनी अपनी side के case को वो जो है present करते हैं और argue करते हैं judge के सामने. तो judge भी जो है faculties में से भी हो सकता है या आप किसी outsider को भी बुला सकते हैं. तो एक तरीकी से simulated court होता है, यह आपका real court नहीं है, यह simulated court है, जहां आपको training दे जाती है, कि आपको अपने case को कैसे prepare करना है और उसे court में जाके कैसे present करना है. तो जितना जादे आप mood court में participate करते हैं, उतना ही जादे आप जब really में court में जाते हैं, तो आप बहुत जादे confident feel करते हैं, और आपको पता होता है कि हमें अपने case को कैसे prepare करना है, और उसे कैसे present करना है. Next question है कि mock trial किसे कहते हैं? आप बोलते हैं mock trial, अब जैसे आपका वाइवा वोसी आपके university के examiner लेंगे, लेकिन उससे पहले ही मैं आपको वाइवा की practice करवारी हूं, rehearsal करवारी हूं, तो मेरे question का नाम किया है mock questions from practical, इसी तरह से mock trial होता है कि जब आप घर में रहके जो है, उसकी practice करते हैं, कि मुझे case को कैसे present करना है, तो उसको आप बोलते हैं mock trial, अब next question आता है कि mood court और court में क्या difference है, अब आपको पता चल गया होगा, मैंने mood court का जब introduction दिया, कि court तो real court होते हैं, कि जैसे आपने देखा होगा आपके relative या known के जो case नगे भी होते हैं, तो आप court में जाते हैं, तो वो तो आपक real court होगे, जो actually में judgment pass करते हैं, जहार पर full-fled advocate ही जो है, जो आपकी counsel होते हैं, वो case को present करते हैं, लेकिन mood court क्या है, mood court तो सिफ एक samulated court है, जो आपने खुदी बनाया भी है, जिसमें आप बच्चों को training दे रहे हैं, कि किस पर ही किसे case को prepare करना है, और किस पर ही case को present करना है, तो यह difference होता है आपका mood court में और court में, अब next question है कि citation किसे कहते हैं, देखे, citation क्या होता है, कि अगर आप कोई case present करने जा रहे है court में, अगर आपको लगता है कि मेरे case से related जो fact है, इस तरह का decision पहले भी Supreme Court में declare कर दिया है, तो आप अपने case में, मतलब judges को यह बताने के लिए कि ऐसा ही decision Supreme Court ने भी decide किया था, तो Supreme Court के leading case को आप अपने case में refer करते हैं, अगर Supreme Court ने decision नहीं रिया, तो फिर आप High Court के leading case को अगर है उस case से related, तो उसको आप refer करते हैं, तो इस तरह किसे हम देखते हैं, यह जब आप Supreme Court की या High Court के leading decision को अपनी case में refer करते हैं, तो इसी refer करने को जो है citation कहते हैं, clear हो गया citation किसे कहते हैं, अब next है आपका, कि जो appeal होती है, क्या यह mood के जो cases होते हैं, उनके अंगेस जो है appeal जा सकती है, तो आप बताईए अपने common sense से, कि अगर हम mood court की practice अपने college में कर देखते हैं, तो उस case की क्या हम appeal कर सकते हैं, real court में, तो आपको भी पताईए, कि जो mood court है, वो तो simulated court है, वो real court नहीं है, तो जो आपकी cases है mood court के, उनकी appeal नहीं हो सकती, क्योंकि appeal करना तो जो plaintiff है या defendant है, उसका statutory right है, और mood court तो आपका real court है नहीं, तो इसलिए mood court के decision की कभी भी appeal नहीं हो सकती अब next slide में मैं आपको बताऊंगी, next question इसका fifth का slide change, next है आपका, what do you know about the hierarchy of court under judicial system of India, देखिए ये बहुत important के आपका जो question है, और इससे related जो है examiner generally question पूछते हैं, कि hierarchy of the court क्या होती है, देखिए, hierarchy में दो तरह के आपकी cases हो जाते हैं, एक तो civil nature के और एक आपकी criminal nature के, अगर हम civil cases की बात करें, तो मैं उसकी hierarchy बता देती हूँ, सबसी पहले जो आपका Lewis court होते हैं, उसमें आता है court of civil justice junior division, फिर आता है आपका court of civil justice senior division, उसके बाद आता है आपका district court, फिर आता है आपका high court, उसके बाद आता है आपका supreme court, तो ये division आपके चलते हैं, पहला कौन सा हुआ, court of civil court, इसमें दो division होते हैं, junior division और senior division, फिर आपका district court, फिर आपका high court, और उसके बाद आता है supreme court, अगर हम criminal cases की बात करें, तो सबसे पहले जो है magistrate court आते हैं, उसके बाद session court आता है, फिर आपका high court आता है, और उसके बाद आपका supreme court आता है, अब आप बिना किसी hesitation के अराम से, जो hierarchy of court है, वो बता सकते हैं, next है आपका plaint के essential part कौन कौन से होते हैं, देखी, सबसे पहले तो आपको यह समझना पड़ेगा, plaint किसे कहते हैं, ठीक है, तो court में आपकी दो party होती है, एक plaintiff होता है, और एक आपका defendant होता है, तो जो party, दूसरी party पे allegation लगाती है, जो कहती है कि इसने ये crime किया है, तो उसको आप बोलती है, plaintiff, और जिस party के अंगेस्ट ही allegation लगी है, जो दूसरी party अपने आपको defend करेगी, उसको हम बोलती है, defendant, तो दो party होगे, एक plaintiff हुआ, और एक आपका defendant हुआ, तो plaintiff जो है, सबसे पहले जब हो case की शुरुआत करता है, तो उसे court में plaint देना पड़ रहे होता है, एक written document होता है, इस written document में आपने क्या-क्या दूसरे person पर allegation लगा रहे हैं, क्या आपके cause of action है, यह सब चीज़े आप लिखते हैं, तो यह जो starting में written document, plaint, court में दाखिल करता है, उसी को आप plaint कहते हैं, अब यह जो plaint होता है, उसके कुछ essential part होते हैं, पूरी plaint को हम जो है, four parts में divide करते हैं, सबसे पहला part कौन सा होता है, heading and title, बहुत important है, इसलिए हराम से सुनिए, सबसे पहला part क्या है आपका, heading and title, दूसरा आपका क्या होता है, body of part, और third क्या होता है, आपने कौन-कौनसी relief claim करिया है, और इसका last part कहता है, आपका verification, तो कौन-कौनसी चार-part होगे, सबस इसके बाद body of the plane, उसके बाद आपका relief आता है, और fourth आता है आपका verification, आप कभी-कभी examiner ये भी पूछ लेता है, कि heading में क्या क्या चीज़ आती है, देखे, जो heading होती है, तो जिस court में आप case file कर रहे हो, जो competent court होता है, उसका नाम आता है, suit, number आता है, फिर name, description and residential address of defendant and plaintiff दोन होके आते हैं, अगर आपका defendant जो है minor है, या unsound mind का है, तो आप एक statement उस effect का भी लगाते हैं, तो ये तो हुआ, क्या heading में आएगा और title में आएगा, फिर आता है आपका plane की body, body में क्या होता है, कि जो हम allegation लगा रहे हैं, उसका एक statement होता है, और उससे related जो भी material fact होते हैं, उ तो ये थे plane के essential part, this is very important question और generally आपसे पूछा जाता है, फिर next है आपका की written statement कीसे कहते हैं, देखिए, plane thief ने तो क्या किया, plane दाखिल करी, अब defendant अपना case present करेगा, या तो वो जो है, उस case को, जो भी उस पे allegation लगाएगे हैं, उन्हें वो admit कर सकता है, या फिर उनका deny कर सकता है, तो जो written document defendant पेश करता है, in response to plane, उसी written document को हम क्या बोलते है, written statement, तो इससे आपको पता चलता है कि कि किसी भी case में दो party है, एक plaintiff और एक आपका defendant, plane, plaintiff प्रसूद करता है, और written statement आपका defendant देता है, अब next है आपका WS, WS का मतलब है written statement, तो written statement के कौन से तीन पार्ट होते है, देखे, सबसे पहला पार्ट, इसके तीन पार्ट में सबसे पहला पार्ट है, कि उसने admission किया है, या उसने deny किया, वो आपका mention होता है, उसके बाद additional plea होती है, अगर उसने कोई additional plea ली है, और जो उसका third and last part होता है, वो होता है verification और उसक signature, तो तीनों part क्लियर होगे, पहले में admission and denial हो सकता है, second में additional plea हो सकती है, और third में verification और उसके signature आते है, अब आपका last question क्या कहते है, प्लीडिंग किसे कहते है, देखे, मैंने आपको plaint बता दिया, मैंने आपको written statement बता दिया, अभी जो प्लीडिंग है, प्लीडिंग जो है, ज दोनों ही पार्टी जो अपने अपने written document court में पेश करती है, उसी को हम pleading बोलते है, तो it means pleading में आपका plaint भी आता है, और pleading में आपका WS या written statement भी आता है, क्योंकि plaintiff ने plaint किया, वर्वीज के अंदर आएगा और defendant ने written statement दिया, तो वो भी pleading में ही आता है, तो it means pleading include both plaint as well as your written statement. अब हमारा next question आता है, what do you mean by amendment of pleading? देखे, pleading में दोनों चीज़ा आती है, आपकी plaint भी आता है, और आपका written statement भी आता है, लेकिन अगर आपने court में एक बाद complaint को file कर दिया, या written statement को file कर दिया, क्या आप उसे change कर सकते हैं, तो court आपको allow करता है, कि अगर sufficient prison है, तो आप इन pleading को change कर सकते हो, modify कर सकते हो, तो इसी को हम बोलते है, amendment of pleading, means pleading को एक बार file करके, अगर आप उसमें change कर सकते हैं, amendment कर सकते हैं, so this is called amendment of pleading, अब next आता है, आपका what documental file during institution of suit, this is also very important question, और ये generally बच्ची, इस simple question का बिल्कुल ठीक से answer, नहीं बेते हैं, देखिए, जब institution of suit होगा, तो इसका मतलब वो suit की बिल्कुल starting है, तो suit की starting में WS जाता है, या plane जाता है, अब तो आप बताई सकते हैं, जब suit start करते हैं, तो वो plane से start होता है, plane की response में फिर written statement आता है, तो plane से start हो रहा है, तो plane से जब start होता है, तो उसे आप institution of suit बोलेंगे, तो उस वक्त क्या क्या चीज़े जाएगी, सबसे पहले जो plaintiff है, वो plane को दाखिल करेगा, बिना plane की तो आपका institution of suit भी नहीं होगा, plane के साथ वो court fee की supporting भी देता है, कि आपने court fee जो है payment कर दिया है, क्योंकि बिना court fee के court आपके case को entertain नहीं करता है, और फिर आप council का जो है वकालत नामा भी उसमें annexer की तरह लगाते हो, और fourth plane से related जो भी annexer है, या जो भी आपके affidavit है, वो आप उसके साथ लगाते हो, तो इसका मतलब क्या क्या चीज़ें आप डालते हो, plane डालेंगे, court fee का documentary evidence डालेंगे, council का वकालत नामा लगाएंगे, और plane से related अगर आपने कोई annexer लगाई है, या कोई affidavit दिया है किसी चीज़ को प्रूब करने के लिए, तो वो भी सारे document आप institution of suit के टाइम पे भेजते ह अब next क्या होता है, affidavit, दिखिए, affidavit तो आप लोगोंने हर किसी ने सुना है, तो affidavit को लेकिन जब examiner कूछते हैं, तो इसकी as a layman definition बताने में, student मैंने देखा है, बहुत confused जाते हैं, उनको real meaning पता होता है, लेकिन उसे वो word में express नहीं कर पाते हैं, तो affidavit का simple meaning है, कि एक written declaration होती है, जो आप oath को administer करके proper authority के सामने देते हैं, तो उसे भोलते हैं affidavit, तो इसका मतलब क्या है, अगर concerned authority आपको oath administer कराके, आपसे कोई written declaration लेती है, तो वो कहलाता है आपका affidavit, अब आपका last question आता है, कि what is a person to whom property is due to pass under a will or trust code, इस meant अगर आपने will बनाई है, या trust बनाया, तो उसकी property जिस person को पास होती है, उस person को हम क्या कहते हैं, आप लोग बताइए क्या कहते हैं, it is very easy answer, you are all correct, actually उस person को हम बोलते हैं beneficiary, तो will के अंदर जिस person को property जा रहे हैं, उसे भी हम beneficiary बोलते हैं, और trust के अंदर जिस person क benefit के लिए trust बनाएं, उसको भी हम beneficiary बोलते हैं, अब हमारा next question कहते है, what do you mean by decree, order and judgment, ठीक है, तीन चीजों में आप से पूछा जाता है, decree किसे कहते हैं, order किसे कहते हैं, और judgment किसे कहते हैं, देखिए, जब कोर्ट में judge जो है, कोई भी order को प्रोनाउंस करता है, ठीक है, on the ground of decree and order, तो उसको हम क्या कहते हैं, जो decision court में दिया है, judges में दिया है, उसे हम बोलते हैं, judgment, तो judgment के आने के बाद, फिर आपका इक detailed decision तयार होता है, और वो जल्दी से जल्दी court की responsibility होती है, उसे बनाना, तो judgment का जो formal expression, detailed formal expression है, उसे आप बोलते हैं, decree, तो court को ये judgment के 15 दिन के अंदर जो है, बना कर देने पड़ती है, तो decree क्या होती है, एक तरीकी का detailed judgment होता है, जिसमें आप बताते हैं, कि आपका cause of action क्या था, इसमें क्या-क्या material fact थे, कौन-कौन से आपने evidence को call किया था, तो जो formal expression of judgment है, जो detail में होत होता है, और जो party to suit के right और liability को बिलकुल finally decide करता है, उसे आप decree बोलते हैं, और order क्या होता है, order भी बिलकुल decree की पर ही होता है, ये भी judgment का एक formal expression होता है, ये भी court का decision है, लेकिन order decree से अलग होता है, कुछ मामलों में ही similar होता है, और कुछ मामलों में ये अलग होता है, similar कैसे होता है, कि दोनों ही court के decision है, दोनों ही formal expression of judgment है, तो इस sense में order और decree एक जैसे होता है, लेकिन decree में क्या होता है, आप जो भी suit के point होते हैं, या तो सारे, या कुछ point पे, आप parties के जो right और liability है, उन्हें बिलकुल finally decide कर देते हैं, लेकिन order में, आप finally decide कर भी सकते हैं, और finally decide नहीं भी कर सकते हैं, तो फाइनली डिसाइड के भी आप बीच में कोई order पास करते हैं, तो ये होती है तीनों terms की definition, ये बहुत important है, and most of the students got confused in this, तो आपको judgment पता चलिया, decree पता चलिया, आपको order पता चलिया, नेक्स्ट है, आपको judge किसे कहते हैं, सबको पता है judge किसे कहते तो court का जो presiding officer होता है, ठीक है, court के presiding officer को आप जो है judge बोलते हैं, अब next है decree holder किसे कहते हैं, और आप judgment debtor किसे कहते हैं, देखिए जब decree pass होती है, तो decree किसी के तो favor में जाएगी, और किसी के अंगेस्ट में जाएगी, for example, plaintiff ने एक suit file किया था, कि मुझे B से जो है 10,000 लेने, क्योंकि मैंने इसे 10,000 उधार दिये थे, तो यहाँ पर A plaintiff है, और B defendant है, अब court ने order दिया कि B is responsible to repay 10,000 to A, तो इसका मतलब यह decree किस के favor में होई है, A के favor में होई है, तो जिसकी favor में होती है, उसे हम भोशते हैं, decree holder, जिसकी favor में होती है, जैसे B को 10,000 देने है, तो यह B के अंगेस्ट में होई है, तो उसको बोलते हैं, judgment data, clear हो गए decree holder में, जिस person के favor में दी जाती है, उसे हम बोलते है, decree holder, और जिस person के अंगेस्ट में दी जाती है, उसको हम बोलते है, judgment data, फिर आपका next question है, कि particulars किसे कहते है देखिए, यह बहुत important question है, कि जब भी आप plain में, या written statement में, कोई भी आप fact को mention करते हैं, तो जब उस statement की, जो आपने fact दिया है, उससे related material fact का description करते हैं, तो उसको आप बोलते हैं, particular, मैं आपको एक example देती हूँ, तो उससे बिल्कुल clear हो जाएगा, for example, एक lady ने चार्ज लगाया, कि मुझसे sale date sign करवाई गई, undue influence में, ठीक है, lady ने क्या चार्ज लगाया, कि मुझसे sale date sign कराई गई, undue influence में, तो यह तो इक statement हो गया, उस lady का, अब उससे related, बहुत सारी detail में fact दिये गए, कि कि किस ने undue influence लगाया था, क्या वो undue influence exercise कर सकता थ किस date को undue influence लगाया गया, और lady वास्तम में undue influence में आगर थी, और उसने इसी लिए sign किया, तो यह जो statement से related, detailed description आप दे ले हो, उनी को हम particular बोलती है, clear हो गया, अब आपका last question कहलाता है, कि cross examination किसे कहते है, देखिए, जब course में argument होता है, तो फिर witness को बुलाया जाता है, जब witness क बुलाया जाता है, तो जो adverse party है, अगर adverse party उस witness को जो है, examine करती है, तो उसको हम बोलती है, cross examination, clear हो गया, तो देखिए, दो party होती है, तो जो party अपने तरफ से witness को बुलाती है, ठीके, वो party उसको examine न करके, दूसरी party उसको examine करती है, तो उसको हम बोलते है, cross examination, अब हमारा next question आत कि evidence किसे कहते हैं देखिए evidence तो पते ही आपको कि आपने जो भी cause of action दिया है जो आपने allegation लगाए है या defendant ने उसका admission किया है या denial किया है तो अपनी अपनी support में वो जो भी चीज को जो है court के आगे रख रहे हैं उसी को हम evidence कहते हैं evidence oral भी हो सकता है evidence documentary भी हो सकता है तो दोनों तरह के ही आपके evidence हो सकते हैं अब next है what do you mean by representative suit देखिए representative नाम से ही लग रहा है जब आप अपने नाम से suit फाइल ना करके किसी और के बिहाब पे suit फाइल करते हो या अपने और किसी और के बिहाब पे दोनों को एक साथ लेके party बनात हैं तो उनको बोलते हैं हम representative suit जैसे minor के भिहाब पे guardian ने suit डाला या beneficiary के भिहाब पे trustee ने suit डाला तो यह वाले suit क्या करेंगे यह suit करेंगे आपके representative suit अब next is what do you mean by convincing देखिए convincing किस वर्ट से बनाया है convincing तो convince का meaning होता है कि अगर आप property का title transfer कर रहे हैं तो property के title को transfer करने की जो process होती है उसी को आप convincing बोलते हैं यह चीज़ clear होगे अब last में यह बहुत important आपका question है यह general है आपके third sem से लेके six sem करके किसी भी practical में examiner पूछ लेते हैं कि writ किसे कहते हैं और यह किसकी English issue हो सकती है तो देखे रिट क्या होती है रिट एक तरीके का written document है which is signed and which bear the stamp of the code तो रिट क्या होई कि यह एक जो है आपका written document है जो signed by the judge होता है और जिसपे code की stamp रगती है इस रिट में आप किसी भी person को किसी भी authority को उस authority में आपके government भी हो सकती हैं उनको आपकी command करते हैं कि आपको कोई particular काम करना है या कोई particular काम नहीं करना है तो इसको हम बोलते हैं रिट के यह भी पूछ लेती कितने types की होती है आपको पता है five type की रिट होती है सबसे पहली है आपकी hubis corpus, second है आपकी mandamus, फिर है आपकी prohibition, फिर है आपकी surgery और last में आपकी आपकी क्यों वारंट हो तो कौन-कौन सी हो गई? hubis corpus, mandamus, prohibition, surgery और last आपकी उड़ाती है क्यों तो यह आपकी पांच ग्रेट होती है अब इसका next question क्या आता है? what do you mean by rest judicata? यह बहुत अच्छा question है कि rest judicata किसे कहती है दिखिए अगर आपने कोई case डाला अगर उसी तरहिकर का case same party में same subject matter के लिए पहले ही decide हो चुका है तो फिर दूसरे case को आप allow नहीं करते हैं कि इस प कर देते ही तो इस तरही किसी litigation कभी खतम ही नहीं होगा तो litigation को खतम करने की point of view से अगर same party में same subject matter पे case जो है किसी competent court ने decide कर लिया है तो फिर आपको उस case की proceedings नहीं होती है तो इसी principle को बोलते है अब next होता है power of autonomy की से कहते हैं देखिए अगर कोई principle खुद काम ना करके अपने भियाब पे किसी और agent को appoint करता है काम करने के लिए तो वो उसकी favor में एक written document execute करता है जिसमें वो अपने agent को ये power देता है कि वो व्यक्ति मेरे भियाब पे काम कर सकता है तो इसी को बोलते है power of autonomy कि आपने agent को power of autonomy दे दिये कि अब वो मेरे भियाब पे काम कर सकता है next है आपका कि state bar council किसे कहते हैं और bar council of India किसे बोलते हैं आपको पता है कि lawyers के work को regulate करने के लिए body है जिनका नाम है state bar council of India या BCI हर state की अपनी एक अलग-अलग bar council होती है जिसे हम बोलते है state bar council है और जो पूरी इंडिया के लिए एक बार council होती है उसे हम बोलते है बार council of India तो state वाली को हम बोलेंगे state bar council of India और जो सभी state के लिए जो पूरी all over India के लिए उसे हम बोलते है बार council of India अब होता है explain the various jurisdiction of supreme court अब हमारा ही last question है इसमें क्या है कि supreme court के various jurisdiction बताई यह बहुत simple question है फिर भी बच्चों को यह नहीं बता होता है तो supreme court के कौन-कौन से jurisdiction हो गए एक तो उसका original jurisdiction होता है जब आप direct suit जो है supreme court में file कर सकते हो दूसरा होता है appellate jurisdiction जब आप high court के case की appeal जो है supreme court में करते हैं एक होता है आपका court of record कि supreme court का कोई भी case को या उसकी किसी भी record को आप एक evidence की form में पेश कर सकते हैं तो यह कहलाता है court of record तो यह होती है supreme court की jurisdiction अब next आता है कि pre-trial preparation की से कहते हैं देखिए pre-trial preparation में क्या है कि अभी आपने case prepare नहीं किया अब आप case को prepare कर दें court में जाने से पहले तो उस वक्त trial तो शरुन नहीं हुआ तो trial से पहले की जो preparation होती है उसे कहते है pre-trial preparation तो इसमें क्या करना चाहिए सबसे पहले तो advocate को यह देखना चाहिए कि जो client है वो आपसे किस चीज का case करवाना चाहिए उससे related सारी detail आपको लेनी चाहिए उससे related सारे document लेनी चाहिए फिर आपको देखना चाहिए कि यह कौन से section में जो है case आपका जाएगा और आपको साथ की साथ यह भी देखना चाहिए कि civil nature का है या फिर criminal nature का है क्योंकि अगर civil nature का है तो आप civil court में file करेंगे अगर criminal nature का है तो फिर आप criminal court में file करेंगे फिर आपको देखने हैं कि अगर आप court में जा रहे हो तो civil court में भी बहुत सारे court होते हैं तो आप कौन से court में जाएंगे तो आप competent court भी देखेंगे उसकी jurisdiction भी देखेंगे कि आपका जो case है वो कौन से judge की jurisdiction में आता है उसी हिसाब से आप जाएगे फिर आप देखेंगे कि रेजुडी कार्टा इस पर apply भी हो रहा है याने रेजुडी कार्टा का क्या मतलब है कि same party में same matter पे क्या पहले ये case decide हो चुका है याने अगर हो चुका है तो फिर आप दुबारे से इस matter में लिखेंगे नहीं करेंगे तो आप रेजुडी कार्टा का principle भी देखेंगे उसके बाद सबसे important tip प्लेंट फिर आप प्लेंट की preparation करोगे प्लेंट में सबसे उपर आप लिखते हैं कौन सी court में आप जा रहे हो उसके बाद आप name address and description of plaintiff and defendant देते हैं फिर आप जो है उसमें जो आपका statement है जो आपने allegation लगाएं वो बताते हैं फिर आप relief क्या मांग रहे हैं उसके बाद इसको verify करते हैं तो आपका plaint बन जाता है तो ये सारे तैयारी आप pre-trial preparation में करते हैं अब next आता है आपका civil matter किसे कहते हैं देखिए आपके matter civil matter होगा तभी वो civil court में जाएगा अगर criminal matter है तो आपका criminal court में जाता है तो जैसे आपका murder हो गया, theft हो गया या abatement to suicide हो गया तो ये सब क्या है ये IPCC से control होते है तो इसलिए ये सारे आपके criminal matter है civil matter क्या होता है अगर आपका property से related कोई case है आपका matrimonial कोई dispute है या आपने किसी को money दे रखिए उसे वापिस लेने का कोई चीज है आपकी तो तो difference clear हो गया कि civil nature के कौन कौन से case होते है और criminal nature के कौन कौन से case होते है फिर आपका आता है कि suit किसे कहते हैं देखिए suit को जो है CPC में कहीं भी define नहीं किया गया है लेकिन इसका एक layman जो meaning होता है वो ये होता है कि जब plaintiff plaint को court में प्रस्तुत करता है उसके बाद जो proceedings start होती ह तो उसको बोलते हो आप suit तो plaint को court में जब आप file कर देते हो उसकी basis पे proceedings आपकी start होती है तो उसको हम बोलते है कि इसे हम suit कहते है फिर next question है कि summon किसे कहते है देखिए जब आपने plaint दाखिल कर दी तो आप court क्या है defendant को बुलाएगा उसे बताएगा कि आपके अंगेस ये case लग तो या फिर आप evidence को भी बुला सकते हो बाद में तो जब आप किसी भी party को court में बुलाते है proper notice serve करके तो उसको आप बोलते है सम अब हमारा last question क्या कहता है कि X party decree किसे कहते है देखिए X party decree में क्या होता है कि आप case की hearing चल लिए आपको पता है दो पार्टी है एक आपका plaintiff है defendant अब plaintiff तो प्रस्तूत है उसमक्त hearing पे लेकिन defendant नहीं आता जबकि उसको proper summon court में बेज दिया है तो ऐसे case में court क्या कर सकता है कि वो defendant के बिना भी decision दे सकता है तो इसे बोलते है X party decree क्योंकि उसमें defendant एक पार्टी की तरफ नहीं है तो यह last question यह last question का मेरा यहां पर मतलब था कि इस slide का last question तब हम अपना next question देखते है कि who is an indecent person देखिए indecent person किसे कहते है अगर कोई person court fee नहीं दे सकता या किसी case को file करने के लिए court fee prescribed भी नहीं है तो उस पे 1000 value से उपर की property ही नहीं है means वो बहुत गरीब रिखती है तो ऐसे वेक्ति को हम बोलते है indecent person next आता है आपका injection किसे कहते है देखिए court case चलता है अभी final judgment ही आया कोई decree pass नहीं हो रही है तो बीच में ही अगर party को लगता है कि दूसरी party उसकी property को damage कर सकती है तो वो court से request करता है कि आप एक injection को order pass कर दीए तो injection क्या होता है judicial process है जिसमें court party को जो है कुछ काम करने के लिए कहती है या कुछ काम करने से रोकती है उसको बोलते हैं injection for example a land के उपर दो party ने claim किया A और B अब court को decide करना है कौन उसका rightful ओना है इसी बीच B उस पर कुछ construction शुरू कर देता है तो A court से कहता है कि अभी तो B की favor में ownership declare भी नहीं हुए है तो यह गलत है कि यह जो है यहाँ पर कोई construction कर रहा है तो ऐसे case में court injection pass कर सकता है और B को कह सकता है कि आपको यहाँ पर कोई भी construction नहीं कर लिए तो इसको हम बोलते हैं injection अब next आता है आपका interview technique किसे कहते हैं देखें इंटर्व्यू तो आपने बहुत बार सुना है कि आप job के लिए इंटर्व्यू देने जा रहे हैं तो यहाँ पर इंटर्व्यू टेक्निक कर क्या मतलब होता है law में देखें जब कोई भी client आपके पास जाता है अपने counsel के पास जाता है तो वो कुछ problem लेके जाता है तो जिस तरह से patient doctor के पास जाता है उसी तरह से client जो है अपनी problem लेके advocate के पास जाता है तो advocate को सामने वो अपनी सारी problem बताता है अपनी सारी detail बताता है तो उस मत advocate को बड़ी patiently जो है अपने client की सारी problem सुननी चाहिए उसको सुनके उसे properly advise करना चाहिए कि आपका case जो है इस तरीके से बनता है और आपके जीतने की इतने chances हैं और इतने नहीं है तो यह जो सब चीजों की advise वो client को एक अपनी first meeting में दे रहा है तो उसको बोलते हैं interview technique next है कि कौन-कौन सी relief मांगी जा सकती है देखे आपको पता है जब plaint plaintiff जो है plaint को court में file करता है तो उसका जो third part होता है plaint का वो होता है relief तो वो कौन-कौन सी relief मांग सकता है तो बहुत type की relief होता है मैं कुछ type के आपको example दे देती हो जैसे अगर किसी ने movable property को damage कर दिया तो वो उसका compensation मांग सकता है किसी की specific performance के लिए कह सकता है या immoveable property के possession के लिए कह सकता है या injection pass कर वाने के लिए कह सकता है या जो उसने money दे रखी थी उसको लेने के लिए case कर सकता है तो यह सब चीजे किस में आती है relief तो कोर से वो जो भी remedy मांगता है उसी को आप relief कहते हो और यह बहुत type की हो सकती है अब last है आपका बनावी slide का last question है कि defamation civil nature का है या criminal nature का है देखिए आप ध्यान रखिए जो defamation होता है वो दोनों ही तरिका हो सकता है criminal nature का भी हो सकता है और वो आपका civil nature का भी हो सकता है तो defamation दोनों टाइप का होता है civil का भी और criminal nature का भी अब next step यह आपका इक तरिके से समझेज़ें यह बिलकुल journal question है बच्ची इसमें भी बहुत confused जाते है which is law making body आपको पता है हमारे हाँ पर three government के ओर्दन होते हैं एक legacy nature, दूसरा executive और तीसरा judiciary तो law making किसका काम होता है वो legacy nature का work होता है तो law making body कौन सी हो गई आपकी legislature और first law officer किसे कहते है government of India का तो first law officer होता है आपका attorney general of India तो first law officer किसे बोलते है attorney general of India को अब next question है who is in India is not answerable to any court of law for the exercise of power and duty office office मतलब अगर वो अपने office की duty को perform कर रहा है तो उस duty को perform करने से related किसी भी काम में वो court के लिए responsible या accountable नहीं होता है तो वो कौन होता है आपका president तो इसका answer क्या होगा आपका president अब इस slide का last question है कि जो Indian lawyers है वो band क्यों पहलते हैं आपने देखा होगा वो tiny लगाते हैं वो लंबा सा band लगाते हैं तो इसका question यह है कि Britishers हमारे उसमें आये थे country में तो Britishers पे जो band होता है वो बहुती formal जो आपकी uniform होता है उसका expression होता है तो lawyers जब अपने case को present करते हैं तो वो बहुती formal state में होते हैं इसलिए वो type होना लगा कि band को prefer करते हैं तो यह tradition चल पड़ाता तब ही से तो वो आज तक follower है क्योंकि हम band को type की तुलना में जादे formal expression मागते हैं अब हमारा next है कि distinguish करिए यह आपकी last slide है कि decree and order किसे करते हैं यह मैंने आपको पहले question में भी बता दिया था decree क्या है? जज्जमेंट का formal expression है और यह parties की right और duties को बिलकुल conclusively determine कर देता है और order conclusively determine कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है तो decree and order दोनों बिलकुल अलग-अलग होते हैं फिर है आपका decree and judgment यह भी मैं बता चुकी हूँ जो court में judge pronounce करता है अपने decision उसे judgment कहते हैं और judgment का जो detail formal expression होता है उसे आप decree भोलते हैं फिर है आपका revision and appeal देखिए appeal क्या होता है? यह किसी भी party का statutory right है अगर कोई भी party जिसने case file किया वो उस court के inferior court के order से satisfy नहीं है तो यह उसका statutory right है कि वो higher court को जो है अपने case की appeal कर सकती है तो जो higher court है वो उसका judicial examination करता है तो इसी को हम बोलते है appeal और revision किसे कहते है? revision में होता है कि high court यह अधिकार से high court का है कि अगर उसकी subordinate court में jurisdiction में ना रहके decision दिया है यह jurisdiction में दिया है लेकि इलेगली दिया है तो वो उस case को अपने हाँ transfer करके revision कर सकता है तो इसको बोलते हैं revision तो appeal और revision में अब आपको difference clear हो गया होगा next is divorce and separation में क्या difference होता है देखिए legally जब husband wife दोनों spouse एक दूसे से अलग हो जाता है अब court का judgment आ चुका है कि वो legally separate हो चुके है तो उसे बोलते है divorce लेकि separation में क्या होता है कि divorce से पहले 6 महीने court कहते है कि आप separate है कि देखिए अगर आपको लगता है कि हम compromise कर सकते हैं तो आप compromise कर सकते हैं ने तो फिर आप divorce ले सकते हैं तो उसको बोलते हैं हम separation अभी judgment इस favor में नहीं आया है कि आप जो है divorce ले चुके हैं तो divorce से पहले की जो situation होती है वो आपकी separation होती है फिर ये बहुत important question है magistrate and district judge देखिए जो session court होता है उनके judge को हम magistrate बोलते हैं जो के आपकी क्या होते हैं criminal matter की सुनवाई करते हैं और जो district judge या उनसे उपर के judge के होते हैं उन्हें हम judge बोलते हैं तो ये difference है आपका district judge और magistrate में means session court के जो judge होते हैं उन्हें magistrate बोलते हो और district court के जो presiding officer होता है उसे आप district judge बोलते हैं फिर आपका gift and will भी क्या difference होता है ये वैसे normally आप सब लोग बता सकते हो gift में क्या होता है कि आप voluntary और बिना किसी consideration के अपनी कोई चीज दूसरे व्यक्ति को देते हैं जो व्यक्ति gift देता है उसे donor बोलते हैं और जो व्यक्ति gift को accept करता है उसे donor बोलते हैं ये voluntary होता है और बिना किसी consideration की होता है will क्या होती है will में जो dying person होता है वो एक written document को लिखता है कि मेरे मरने के बाद मेरी property इस इस व्यक्ति को दे दी जाए तो वो मरने के बाद ही जो है उन व्यक्तियों को मिलती है जबकि gift में उसके lifetime पर ही gift हो जाता है तो ये difference है will and gift में last difference आता है आपका section 32 और 226 में क्या difference है देखिए आपके कुछ fundamental right होते है constitution है आपके six fundamental right है तो अगर कोई भी इन rights को violate करता है इसमें government भी violate कर सकती है तो हर citizen को ये आपका right है कि वो इसकी remedy के लिए supreme court या high court में जा सकते है तो supreme court और high court में आप respectively आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 में जाते हैं तो उन fundamental right के violation को रोपने के लिए आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 में court जो है supreme court high court different writ issue करते हैं तो ये कहलाता है difference between 32 and 226 में तो I hope कि मैंने बहुत सारे question जो normally examiner पूसते हैं वो आपको clear कर दिये हैं अगर आप इन question की practice कर देते हैं तो examiner आपसे काफे impress हो जाएगा उसको लगेगा कि बच्चों ने बहुत अच्छे से study की है और उन्हें quite understanding है और वैसे भी ये बहुत general terms है जो law की student को जरूर पतानी चीए बिलकुल clearly पतानी चीए कि कोई भी आपसे कभी discussion में पूछे तो आप बता सकें तो I hope कि आपको ये lecture मेरा पसंद आया होगा and I do hope it will be very very beneficial to you so that's all for today lecture Thank you very much